आज की बेटियां किसी भी क्षेत्र में बेटों से कम नहीं हैं। क्षेतर में उल्लास का महौल है मिक्स मार्शल आर्ट बहुत ही खतरनाक केल माना जाता है जो कुष्टी जुड़ो और बॉक्सिंग खेल का मिश्रण है यही कारण है कि इस केल में जान गावी जोखिम रहता है लेकिन इस खतरनाक खेल में इन गाम की बालाओं ने स्वरण पदक जीत कर यह सावित किया है कि ग्रामिन क्षेतर में भी अगर लड़कियों को बेहतर प्लेट फॉर्म दिया जाए तो वो जरूर प्रदेश का नाम रोशन कर सकती हैं इन दोनों खिलाडियों की इस उंची उडान को पंक दिये हैं राजकिया महामिद द्याले में कारेरत अमितरान ने जिन्होंने हजारों रुपे खर्च कर इन लड़कियों को प्रशिक्षित किया और वो आज प्रदेश का नाम रोशन कर रही हैं अमितरान के पास लगवग 46 चात्राइं प्रशिक्षन लेते हैं और वो निश्यूलक इन बच्चों को प्रशिक्षन कर उन्हें आतमरक्षा के गुर सिखा रहे हैं कोच अमितरान ने इन दोनों चात्राओं की जीत पर खुशी जाहिर करते हुए कहा कि जिस प्रकार से इन दोनों खिलाडियों ने पसीना भाया था उससे इनकी जीत सुनिश्चित थी रास्ट्री स्तर पर गोल्ड मैडर जीतने क के बाद अब इनका अगला लक्ष वर्ल्ड क्वालिफायर के लिए त्यारी करना है उन्होंने कहा कि उनकी एक खिलाडी सोमी इंटरनेशनल स्तर पर भी बेहतर प्रदर्शन करेगी ऐसे मैं उम्मीद किया सकती है कि जिस प्रकार इन दोनों खिलाडियों ने प्रदेश का न करना हुआ हुआ है कि अर तो यह मायद कर दिए वाउन में सब्सक्राण थिए तो बहूँ रहां प्रश लएक के हुआ है जिешती हम इंट इसाती ब ON कर दूस्त का राओंस्तिको श कर दिया आगे बर्ड कॉलिफायर है उसमें ट्यारिय कर रहे हैं और सोनी जो है वो आगे तक जाएगी उसकी जो जिसी सहाब से प्रदर्शन किया हर कोई उसका फैन बन गया था क्योंकि उसने सारे जितने भी तीन मैच हुए उसके ठीक है उसमें अपनी से ज्यादा बीट की खेले कि जो बीट करेंगे थी उसमें बीच में वार्क ता साथ केजी का तो जो सबसे कम 53 और 59 में कितरा फ़क हो सकता आप PR TV के लिए नूरपूर से भूशर सर्मा की रिपोर्ट